भारत की सबसे पहली बुलेट ट्रेन यानी कि मुंबई से लेकर के अहमदाबाद के बीच में बनने वाली 508 kilometre high speed rail corridor परियोजना से एक काफी बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। आपको बता दें, भारत में इस बुलेट ट्रेन का काम NHSRCL यानी कि National High Speed Rail Corporation Limited के हाथ में सौंपा गया है, जहां Construction से लेकर के ट्रेन ऑपरेशन तक सारी जिम्मेदारी NHSRCL की रहेगी। बड़ी अपडेट ये है कि NHSRCL ने कुछ टेंडर्स को इन्वाइट किया है, जहां पर बुलेट ट्रेन परियोजना की जो इलेक्ट्रिसिटी Supply है उसके काम को पूरा किया जाएगा। निकाले गए इस टेंडर का नाम है EW1, जहां पर इलेक्ट्रिसिटी Supply के साथ साथ Design, मैन्युफैक्चरिंग, Construction और ट्रांसफार्मर Installation सभी चीजों का काम किया जाएगा। आपको बता दें, Mumbai Ahmedabad high speed rail project 25 kV electricity पर ऑपरेट होने वाली है। बात करें अगर हम थोड़ी सी डिटेल्स के बारे में तो यहाँ पर traction, sub station, overhead line, इसके अलावा MVLV power distribution equipments, इन सभी चीजों की Supply की जाएगी। बिड्स इनवाइट करने की डेट 17 अप्रैल 2023 रखी गई है, जिसमें कई सारी भारतीय और विदेशी कंपनियां पार्टिसिपेट करेंगी। भारत में सबसे बड़ी Power Supply इक्विपमेंट्स बनाने और Supply करने वाली कंपनी है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। इसके अलावा भी देश में कई कंपनियां हैं जो NHSRCL के इस टेंडर में पार्टिसिपेट करेंगी। वहीं अगर हम बुलेट ट्रेन के थोड़ा से Construction का अपडेट आपको दें तो भारत में चलने वाली बुलेट ट्रेन का 320 किलोमीटर हिस्सा जो गुजरात में है वो बहुत जल्द ऑपरेट होने वाला है, क्योंकि इस हिस्से में काफी तेजी से काम किया जा रहा है और पहले जो महाराष्ट्र के अंदर भी काम रुका हुआ था उसको भी तेज कर दिया गया है। और बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट में जो सबसे बड़ी अड़चन बन रही थी वो थी लैंड एक्विजिशन, वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है और अब Construction वर्क शुरू हो चुका है। फिलहाल भारत में पहले फेज में चलने वाली बुलेट ट्रेन को जापान से इंपोर्ट किया जाएगा, उसके बाद ट्रायल रन भारत में किए जाएंगे और अगर ये प्रोजेक्ट अपनी फुल एक्यूरेसी के साथ भारत में सक्सेसफुल होता है तो भारत के बचे हुए 7 बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट्स के लिए ट्रेन को भारत में ही Manufacture किया जाएगा। फिलहाल भारत की पहली बुलेट ट्रेन यानी कि मुंबई से लेकर के अहमदाबाद के बीच में चलने वाली ट्रेन जो एक्सपेक्टेड डेट है वो 2026 डिसाइड की गई है। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि 2026 में हमें बुलेट ट्रेन दौड़ती हुई नजर आएगी और भारत कैसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।